हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आज मैं Black Forest Cake की वीडियो लेके आई हूँ। तो एकदम सिंपल और एकदम टेस्टी यम्मी Cake है। ये मेरे ऑर्डर Cake था, तो मैंने आपको क्रम कोट करना नहीं दिखाया है। पहले भी बहुत सारे मैंने Black Forest Cake के मैंने वीडियोस दिखाए हुए, इसलिए मैंने आपको बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा वीडियो और आप बोर हो जाओगे, इसलिए मैंने दिखाया नहीं है। तो वाइट की क्रीम से मैंने पहले आइसिंग कर लिया है। तो इस तरह से अच्छे से मैं आइसिंग क्रीम लगा लें, पाइपिंग बैग से लगाइएगा तो एकदम आराम से और चटपटी हो जाता है फिनिशिंग। और फिर पैलेट नाइफ से एक बार ही अच्छे से इस तरह से एयर निकाल लीजिएगा। उसके बाद में हम स्क्रैपर से एक बार ही घुमा लेंगे। फिर आपको पता चलेगा कि कहाँ कहाँ क्रीम अपने को कम लग रहा है, तो वहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके क्रीम लगाते जाएंगे और आइसिंग करते जाएंगे। एकदम सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊँगी, चटपटी आपका हो जाता है। मेरा पहले पहले भी मेरे बहुत सारा टाइम लगता था करने के लिए, लेकिन अभी अभी तो मेरा एकदम से दो तीन बार में घुमाने से मेरा आराम से जल्दी फटाफट हो जाता है। पाँच मिनट के अंदर तो मेरा आइसिंग कंप्लीट हो जाता है। तो आप भी इस तरह से प्रैक्टिस करते रहोगे तो जरूर आपका भी एकदम अच्छे से फिनिशिंग हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ना, मैंने एक बार घुमाया तो जहाँ पे भी अपने क्रीम कम लग रहा है तो वहाँ पे हम लगाते जाएंगे, इस तरह से स्क्रैप करते जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। और जो भी नए फ्रेंड्स जुड़े हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। और हाँ, जो भी फ्रेंड्स जुड़े हैं अभी तक आपने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा, क्योंकि उस पर मेरा एक वीडियो वायरल हो चुका है, टू लाख तक होने आया है। तो आप भी ज़रूर मुझे फॉलो कीजिएगा, वहाँ पे भी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं डालती रहती हूँ। तो उसमें निमिषा ज़ीरो टू ज़ीरो फोर के आईडी से आप ज़रूर विज़िट कीजिएगा, आपको अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हैं बातों बातों में मैंने आइसिंग कर लिया है। तो इस तरह से हमें कर लेंगे। और इसके बाद में मैंने अच्छे से हमें बोर्ड भी क्लीन कर लेना है। तो बोर्ड भी अच्छे से क्लीन हो चुका है, फिनिशिंग हो चुका है हमारा। ऊपर से हम पैलेट नाइफ डिज़ाइन दे देंगे। तो इस तरह से कोई भी बड़ा छोटा जो भी है वो ले लीजिएगा और एक ही बार इस तरह से घुमाते जाएगा। बहुत प्रेस नहीं करना है, हल्के ऐसे घुमा लेना है आपको। और मैंने थोड़ा सा जो क्रीम बचा था उसमें मैं हमें टेल कलर ऐड करेंगे, थोड़ा ज़्यादा डार्किश कलर आने के लिए पाँच छः ड्रॉप जितना मैंने ऐड कर लिया है। इन सारी चीज़ को अच्छे से हमें मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। तो इसे हमें एक पाइपिंग बैग में भर लेंगे। उसमें नोज़ल कुछ नहीं डालूंगी मैं, ऐसे ही भर लेना है, क्योंकि उसमें भी हमें पैलेट नाइफ डिज़ाइन ही देंगे। तो इस तरह से मैंने कर, देखो इस तरह से मैंने हमें कर लेना है। इसमें नोज़ल कुछ भी नहीं डाला है और पैलेट नाइफ से ऊपर की तरफ हम खींच लेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा ऊपर हमारा वाइट जो क्रीम है ना वहाँ पे टच ना हो, उसका ध्यान रखना है हमें। तो इस तरह से मैंने कर लिया है। तो इसी तरह से ऊपर तक हम करेंगे। मैं फिर से आपको एक बारी फिर से दिखा देती हूँ। एकदम सिंपल डिज़ाइन है, लेकिन एकदम देखने में बहुत ही बढ़िया लुक आ रहा था। एकदम से आप भी ज़रूर ट्राई करके देखना, जो भी बिगनर है, जिनको भी एकदम से फिनिशिंग करने में या कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो इस तरह से आप कर सकते हैं एकदम से आराम से। तो इस तरह से मैंने कर लिया है, आप देख सकते हैं ये हो चुका है हमारा। और फिर तो नीचे जो बॉर्डर का है ना वहाँ पे भी मैं पूरा ही ऐसे एक बारी करने वाली हूँ।
तो इस तरह से ऊपर कर लिया, एक साइड हो चुका है हमारा। अभी पूरा हमें नहीं करना है, बस एक ही साइड रखेंगे। और पूरा सर्कल में मैंने इस तरह से एक एक ड्रॉप जितना कर लिया है मैंने, तो एक एक डॉट जैसा कर लेना है हमें, उससे इस तरह से खींचते जाएंगे। तो देख रहे हैं ना आप कितना बढ़िया लग रहा था, बहुत ही अच्छा ही उन्होंने कस्टमाइज़ करवाया और डिज़ाइन उन्होंने दिया हुआ था मुझे ये डिज़ाइन करने के लिए, तो इसी तरह से मैंने उनको करके दिया, उनको बहुत ही पसंद आया था। और इसी सेम यही डिज़ाइन से मुझे इंस्टाग्राम से ही मुझे दूसरा भी एक ऑर्डर आया था, सेम इसी तरह से मैंने किया था। फिर मैंने बोला बार बार रिपीट करने से अच्छा है कि ना एक ही बार आपको दिखा दूँ, इसलिए मैंने रिपीट नहीं किया है वो। और फिर मैंने पाइपिंग बैग में कोई भी नोज़ल नहीं डाला है, सिर्फ ऐसे ही पतला सा दूसरा एक पाइपिंग बैग ले लिया था मैंने, जिसमें छोटा सा होल कर लिया है। इस तरह से हम पर्ल्स का डिज़ाइन दे देंगे। तो कुछ नहीं करना है, बस एक ड्रॉप करना है और इस तरह से हल्के हाथ से खींच लेना है, बस इतना ही करना है। और उसके बाद में हम सिल्वर कलर का जो डस्ट आता है ना उससे हम स्प्रे कर लेंगे, ताकि एकदम से आपको एकदम पर्ल्स जैसा लगे, यानी कि बोल्ड जैसा आता है ना हमारा सिल्वर बोल्ड सब आता है हमारा, सेम उसी तरह से लगेगा आपको। तो आप देख सकते हैं कितना सिंपल और देखने में कितना बढ़िया लुक आया है ना, एकदम बढ़िया लग रहा है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा गोल्डन डस्ट और ई वेपरेक्स में ले लूँगी, उससे मैं फिर से थोड़ा सा इसके ऊपर भी छींटे छींटे लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने सिल्वर कलर का फुसफुस ले लिया है, उससे मैंने इस तरह से कर लिया है। तब एकदम से अच्छे से हो जाएगा। उसके बाद आप देखिएगा एकदम बढ़िया लगता है देखने के लिए। तो आप देख सकते हैं ना कितना बड़ा अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से कर लिया था। अब मैंने गोल्डन डस्ट और ई वेपरेक्स को अच्छे से मिक्स कर लिया था और ब्रश की हेल्प से हम इस तरह से छींटे लगा लेंगे। तो एक ही साइड करना है, पूरा में नहीं करेंगे, और थोड़ा पीछे की साइड भी मैं कर लूँगी। और ऊपर से मैं चॉकलेट मोल्ड के अंदर मैं दो हार्ट भी बना लूँगी और उसके बीच में हमें एक ओरियो बिस्किट भी रख लेना है। तो इस तरह से हम करेंगे। जहाँ पे भी हमने डिज़ाइन किया तो वहाँ पे भी हल्का हल्का से इस तरह से गोल्डन डस्ट से हम इस तरह से डिज़ाइन कर देंगे। और ऊपर से छोटा सा जो गोल्डन बॉल्स आता है उसे भी मैं रख लूँगी। इस तरह से दो हार्ट मैंने बना लिया था तो उसे भी रख लिया है। और बर्थडे का टॉपर भी रख लेंगे और जिसका नाम था किसी उनकी मम्मी का बर्थडे था तो वो भी रख लेंगे। तो इस तरह से हमारा Cake रेडी हो चुका है। तीन से पाँच घंटे के लिए सेट होने दीजिएगा, इसके बाद आप डिलीवर कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।